नमस्कार कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ प्रियाविस्ट यूपी में लगातार बहतर चिकित्सा वेवस्था के लिए एहम कदम उठाये जा रहे हैं इसी कड़ी में मुख्यमंत्री योगी आदितनात ने नवचनित 1442 स्टाफ नर्सों को न्यूपी पत्र सौपे सीम योगी का कहना है कि बहतर चिकित्सा सुवीधा प्रदान करने में नर्सों और पैरामेडिकल स्टाफ की भूमी का उतनी ही महत्पूर है जितनी डॉक्टरों की है देखे रिपोर्ट योपी की योगी सरकार लगातार सूबे के विकास के लिए एहम कदम उठा रही है जहां चिकित्सा विवस्था को और बहतर बनाने के लिए सियम योगी ने 1442 स्टाफ नर्सों को न्यूक्ति पत्र दिये मुख्यमंत्री योगी आदितनात का कहना है कि उचित्चिकित्सा सुविधा प्रदान करने में नर्सों और पैरामेडिकल स्टाफ की भूमी का उतनी ही महत्पूर है जितनी डॉक्टरों की है समहारों में नवचिन्यत स्टाफ नर्सों को न्यूक्ति पत्र सौफते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि एक महत्पूर शेत्र है आप सभी इस बात से सहमत होंगे कि अच्छे स्वास्त के लिए एक मजबूत चिकित्सा व्यवस्था उसी तरह महत्पूर है जिस तरह किसी भ सिधा प्रदान करने में डॉक्टरों के साथ साथ नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ का महत्पूर योगदान है डॉक्टरों के मार्ग दर्शन और निर्तुत में नर्सिंग स्टाफ मरीज के साथ अपने अच्छे विवहार और सेवा से आरोगिता के लक्ष को प्राप् योगी आदितनात संजे गादिसना कोतर आयूर विज्ञान संस्थान स्जी पीजी आई पहुँचे जहां वो एक संभारों में शामिल हुए इसी दोरान उन्होंने चिकित्सा शिक्षा विभाग के अंतरगत नवचन्नित नर्सिंग ओफिसर के न्यूकती पत्र वित्रण किय जुड़ने का अवसर प्राप्त हुआ है सांथी सीम योगी ने न्यूकती पत्र प्राप्त करने वाले नर्सिंग अधिकारियों को बधाई और S.G.P.G.I. को इस न्यूकती की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए धन्यवाद दिया सीम योगी ने कहा कि साल 2017 से अब तक 63 जनपदों में या तो मेडिकल कॉलेज बन चुके हैं या निर्माना धीन है वन डिस्टिक वन मेडिकल कॉलेज आज सपने को उत्तरब्रदेश शाकार करने जा रहा है किसी भी सब भी समाज के लिए जहां अच्छी शिक्षा आवश्यक है वहीं उत्तम स्वास्थ के लिए अच्छी चिकित्सा विवस्था भी उतनी ही महत्तपूर्ण है वहीं कारिकरम में डिप्टी सीम बर्जेश पाठक, मुख्य सचिव, सीम के सलहकार सहित कई वरिस्टनेता मौजूद रहे सीम योगी राज्ज के विकास के लिए हर शेत्र में काम कर रहे है शिक्षा के साथ साथ सीम योगी ने चिकित्सा विवस्था को भी बेहत महत्तुपूर्ण बताया वहीं यूपी सरकार ने स्वास्त विवस्था को लेकर एक साल में एक लाग से जादा नोकरी देने का लक्ष रखा है अब देखना ये है कि योगी सरकार का लक्ष कब तक पूरा होगा इस खबर में फिलाल इतना ही देखते रहें कैपिटन टीव उत्तप्रदेश धन्यवाद